का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार lab Assistant 2023 के लिए फिजिक्स की क्लासेस लेकर के आ रहा हूं और अपन टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं विद्युत क्षेत्र और गाउस का नियम, कूलम का नियम और गाउस के नियम के अनुप्रयोगों के बारे में बात कर रहे थे। लास्ट क्लास के अंतर्गत मैंने आप सभी लोगों को समरूप आवेशित चालक गोले के कारण विद्युत क्षेत्र तक की अपन ने जो है बातें कर ली थी। आज अपन बात करने वाले हैं समरूप आवेशित अचालक गोले के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है उसके बारे में। किसके बारे में बात करेंगे? तो आज अपन पढ़ने वाले हैं समरूप रूप से यानी समान रूप से आवेशित यूनिफॉर्मली चार्ज्ड नॉन कंडक्टर, अचालक यानी कि इंग्लिश में होता है नॉन कंडक्टिंग या नॉन कंडक्टर गोला यानी स्फीयर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी कि कोई गोला है और वो गोला कैसा है, अचालक है, नॉन कंडक्टिंग है, तो उस नॉन कंडक्टिंग गोले के कारण जो विद्युत क्षेत्र होगा उस विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी। ठीक है, अब गोला है तो गोले के अलग-अलग बिंदुओं पर अलग-अलग विद्युत क्षेत्र निकलेगा। ठीक है, जैसे कि हो सकता है कि वह बिंदु उस गोले की सतह पर हो, हो सकता है कि वह बिंदु गोले के अंदर हो और हो सकता है कि वह बिंदु गोले के बाहर हो। समझ में आई बात? भाई जो बिंदु है वो गोले के अंदर, गोले की सतह पर और गोले की सतह से बाहर हो सकता है। ठीक है, अब अगर वो तीनों ही अलग-अलग स्थितियों में हैं, मान लीजिए पहला केस अपन लेते हैं कि वो बिंदु जो है उसके अंदर आ जाए, क्या हो जाए, जो आपका जिस बिंदु पर आप विद्युत क्षेत्र निकालने की सोच रहे हो वो बिंदु क्या हो गया, आपका गोले के अंदर आ गया। अब जैसे ही वह बिंदु गोले के अंदर आएगा तो वहां का जो विद्युत क्षेत्र होगा वो हो जाएगा आपके क्या, rho upon three epsilon naught into R. ये आर का मतलब है उसके केंद्र से कितनी दूरी पर वह बिंदु उपस्थित है। ठीक है, ये रहा ये पॉइंट, ये देखो, और ये स्मॉल are दूरी पर है, तो आपका किसी भी नॉन कंडक्टिंग यानी कि अचालक गोले के कारण उसके आंतरिक भाग में जो विद्युत क्षेत्र होता है वो कितना होता है, तो रो अपॉन में three epsilon naught into R. क्या होता है, rho upon three epsilon naught into R होता है। अब आपको पता है कि ये जो स्मॉल are है ये कौन सी दूरी है, तो ये स्मॉल are दूरी है उसके केंद्र से दूरी। समझ में आई बात? अब केंद्र से दूरी अगर स्मॉल are है तो उसके केंद्र पर अगर पहुँच जाए अपन तो केंद्र से उस बिंदु की दूरी कितनी होगी? जीरो, सीधी सी बात है। और अगर केंद्र पर स्मॉल are की वैल्यू जीरो है तो केंद्र पर विद्युत क्षेत्र कितना होगा? जीरो होगा। इसलिए आपको याद रखना है कि किसी भी गोलीय अचालक गोले के कारण जो उसके केंद्र पर विद्युत क्षेत्र होगा वो तो होता है जीरो, लेकिन उसके केंद्र से जैसे जैसे आप उसकी सतह की ओर बढ़ेंगे तो उसका विद्युत क्षेत्र जो है बढ़ता जाएगा और कितना हो जाएगा? Rho upon three epsilon naught into R. ठीक है, अब हो सकता है कि वही बिंदु हम जो है विद्युत क्षेत्र कहाँ निकालने पर आ जाए, उसके सतह के ऊपर ही आ जाए। अगर हमें विद्युत क्षेत्र किसी भी अचालक गोले की सतह पर निकालना है तो फिर क्या हो जाएगा कि उसके केंद्र से दूरी और उसकी त्रिज्या बराबर हो जाएगी, और जब उसकी त्रिज्या और केंद्र से दूरी बराबर हो गई तो विद्युत क्षेत्र क्या हो जाएगा? Rho into capital R upon में थ्री एप्सिलॉन not. क्या हो जाएगी? Rho into capital R upon में थ्री एप्सिलॉन not हो जाएगी। और ये जो विद्युत क्षेत्र होता है वो अधिकतम होता है। क्या होता है? मैक्सिमम होता है। यानी कि किसी भी अचालक गोले के कारण उसकी सतह के बिंदुओं पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र अधिकतम विद्युत क्षेत्र होता है। समझ में आ गई बात? कितना होता है अधिकतम? रो कैपिटल आर यानी त्रिज्या अपॉन में थ्री एप्सिलॉन not. तीसरा पॉइंट, अगर वह बिंदु क्या हो जाए, उसके केंद्र से भी बाहर चला जाए, क्या हो जाए? देखो भाई, केंद्र पर रखा अपन ने, उसकी केंद्र से सतह के बीच रखा, सतह पर रखा, अब सतह से अपन बाहर चले गए। जैसे ही सतह से बाहर जाओगे तो आपके त्रिज्या से बड़ी हो जाएगी ना उसके किसी भी बिंदु की दूरी, तो, तो small R is greater than capital R, तो तब आपका विद्युत क्षेत्र कितना हो जाएगा? Rho upon three epsilon naught into capital R cube upon में स्मॉल आर स्क्वायर. ठीक है, ये फॉर्मूला याद रखना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, तो आप इसको ऐसे याद रखेंगे कि rho upon three epsilon naught तो चाहे उसके केंद्र पर हो, सतह पर हो, या बीच में कहीं पर भी हो या बाहर हो, आना ही आना है, बस आर को चेंज करते रहना है। तो जब सतह के अंदर है तो स्मॉल are से गुणा होता है, सतह पर आते हैं तो कैपिटल आर से गुणा होता है, और जब आप सतह से बाहर निकल जाते हो तो कैपिटल आर का तो क्यूब होता है और डिवाइड कर दिया जाता है स्मॉल are के स्क्वायर से। समझ में आ गई बात? यहाँ पर सर ये रो क्या है? तो जैसा कि अपन पीछे पढ़ते हुए आए हैं, लैम्डा, और फिर आपने पढ़ा सिग्मा। तो ये ऐसे ही रो भी एक क्या है, तो रो है वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी, ठीक है, यानी कि पूरे वॉल्यूम के अंदर कितना चार्ज है। तो रो बराबर हो जाएगा क्यू अपॉन में वी, क्या हो जाएगा, क्यू अपॉन में वी। और वी जो है वो किसी भी गोले का वॉल्यूम कितना होता है, तो किसी भी गोले का वॉल्यूम होता है four by three pi R cube. क्या होता है, four by three pi R cube. समझ में आ गई बात। तो समरूप आवेशित अचालक गोले के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता केंद्र पर, हम केंद्र से स्टार्ट होंगे, केंद्र पर जीरो, केंद्र से लेकर सतह के बीच में तो rho upon three epsilon naught into small R. जब सतह पर पहुंच गए तब रो कैपिटल आर अपॉन में थ्री एप्सिलॉन नॉट, और जब सतह से बाहर निकल गए तो rho upon three epsilon naught into capital R का क्यूब अपॉन में स्मॉल are का स्क्वायर। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। चलिए बात करते हैं आगे। तो आगे आ जाता है इसका ग्राफ। तो ग्राफ क्या बनेगा, देखो भाई, इसके ओरिजिन से अपन स्टार्ट करेंगे। ओरिजिन पे जीरो, ओरिजिन से लेकर के उसकी सतह के बीच में, सतह कब आएगी, जब स्मॉल are और कैपिटल आर बराबर हो जाएंगे। तो ओरिजिन से लेकर सतह तक क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है आर के, और बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, ये स्ट्रेट लाइन आ जाएगी। फिर आपके यहाँ से सतह पर आते ही यहाँ से फिर ये धीरे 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 डिक्रीज होगा। क्यों होगा डिक्रीज, क्योंकि आपको पता है कि सतह के बाहर का फॉर्मूला क्या है, rho upon three epsilon naught into capital R का cube divide by small R का स्क्वायर, ये है। तो आर के साथ में कैसे चेंज होगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल आर स्क्वायर के साथ ऐसे चेंज होगा। तो फिर ये ग्राफ ऐसा बनता है, यानी कि जैसे जैसे ई आपका जो है घटता जाएगा, आर बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा। और आपको भी पता है जैसे जैसे आर जीरो, आर आप जो ई है आपका वो जीरो की ओर बढ़ेगा तो आर इनफाइनाइट की तरफ बढ़ेगा, और आर मैक्सिमम इनफाइनाइट ही तो हो सकता है, उससे ज़्यादा दूरी तो कहाँ जाओगे, इनफाइनाइट से तो जाके, है ना। तो जैसे जैसे आप देख रहे हो ये ग्राफ देखो, इनफाइनाइट की तरफ आप बढ़ते जाओगे तो ये ग्राफ धीरे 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 इसको टच करने की कोशिश करेगा, यानी जीरो से शुरू होकर के वापस अगर आर इनफाइनाइट पे हो जाए तो वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो जाता है। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। तो अचालक को गोले के लिए अलग रिजल्ट है, चालक गोले के लिए अलग रिजल्ट है, आपको दोनों के लिए अलग अलग याद रखने होंगे। समझ में आ गई बात।
यहाँ तक अगर किसी को कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करके बताइएगा, और जो आप वीडियोस देखते हैं तो प्लीज़ उन्हें लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। क्वेश्चन प्रैक्टिस का आप कह रहे हैं तो आप पूरा वीडियो पहले देखेंगे तो आपको पता चलेगा ना कि हाँ भाई क्वेश्चन प्रैक्टिस हो रही है कि नहीं। मैं हर कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चन करवा रहा हूँ, फिर भी आप कमेंट करते हैं बार बार कि सर आप जो है क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाइए और आप सर ये कर दीजिए वो कर दीजिए, आप वीडियो को शेयर ही नहीं कर रहे हैं, व्यूज़ ही नहीं आ रहे, तो फिर मैं कैसे, फिर मैं कैसे सोचूं कि नहीं आपके लिए क्लासें लानी चाहिए। आपको जो है देखो झूठे रिजल्ट दिखा करके, लोभ लुभावने मैसेज करके, आपको जो है बार बार मोटिवेट करके, या मैं फालतू की जो है यहाँ यूट्यूब पर जोकबाजी करके आपको कलेक्ट करूँ, तो ये मेरा इथिक्स नहीं है, मैं इसके बिल्कुल खिलाफ हूँ। तो इसलिए मैं अपने चैनल पर, आप अगर ये सोचते हैं कि हम जो है यहाँ पे दिखावा करें ना, आप इसकी कहानी सुनिए ये कैसे इतने में lab Assistant बन गया, अरे उस बच्चे से पूछो आप, रियलिटी में जाके उस बच्चे से पूछो एक बार, वो आपको बता देगा कि ऐसा कुछ नहीं हुआ था। जो कोचिंग वाले उनको पैसे दे रहे हैं वो उनका फोटो ले रहे हैं, नाम ले रहे हैं और कुछ नहीं है, हकीकत है ये। अब आप नहीं समझते हो तो वो आपकी गलती है, ठीक है। वरना अगर इतने ही कोचिंगों से इतने बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं, अरे सीटें तो एक हज़ार थी और बच्चों के पोस्टर देखोगे तो पाँच हज़ार से ज़्यादा सेलेक्ट करवा दिए लोगों ने, तो पता नहीं कहाँ से सीटें भाई। ये कोई आईआईटी या नीट का एग्जाम थोड़ी है जो क्वालिफाई करवा रहे हो, हैं। चलो भाई आपकी इच्छा है, हम फ्री में दे रहे हैं तो लोग ले नहीं रहे, कोई नहीं, हम भी फिर पेड कोर्स कर देंगे, लेना फिर पेड कोर्स, फिर पता चल जाएगा। चलिए अब देखिए आपके सामने है एक क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का हालांकि सॉल्यूशन पहले से कर रखा है, देखिए समझने का प्रयास करेंगे अपन। अचालक गोला है, ये पहले ही बताया है, ठीक है। अब अचालक गोला है तो अचालक गोले के लिए आपको पता ही होगा केंद्र पर क्या करोगे, जीरो। केंद्र से लेकर सतह के बीच में rho upon three epsilon naught into small R, सतह पर rho upon three epsilon naught into capital R, और सतह से बाहर rho upon three epsilon naught capital R का क्यूब अपॉन में स्मॉल are का स्क्वायर। कैपिटल आर क्या है, त्रिज्या, स्मॉल are क्या है, उस बिंदु की दूरी उसके केंद्र से। तो बताइए निम्न में से न्यूनतम विद्युत क्षेत्र किस बिंदु पर होगा, ए बी सी डी। ये कह रहा है न्यूनतम विद्युत क्षेत्र कहां पर होगा, है ना। आपको पता है केंद्र पर जीरो हो जाएगा और इसके भीतर भीतर यानी सतह के ऊपर नहीं, सतह के अंदर अंदर क्या होता है, rho upon three epsilon naught into small R, और सतह पर क्या हो जाता है, रो कैपिटल आर अपॉन में थ्री एप्सिलॉन not, ये होता है। चलिए अब देखिए भाई, ओ पर तो अपन से पूछा नहीं है, जा ए बी सी डी की बात कर रहा है, तो ए बी सी डी। अब देखो ये ए की डिस्टेंस मान लो आर वन, बी की मान लो are to, सी की मान लो आर थ्री, डी की मान लो आर फोर। क्लियर है, सीधी सी बात है। अब जहां पर आर सबसे बड़ा होगा उसका सर्वाधिक विद्युत क्षेत्र होगा और आर जिसका सबसे कम होगा उसका सबसे कम विद्युत क्षेत्र होगा। बताइए आर वन क्या है, सबसे छोटा है, सबसे बड़ा कौन, आर फोर, फिर आर थ्री, फिर are to, फिर आर वन. अब बताइए विद्युत क्षेत्र भी इसी क्रम में होगा तो सबसे न्यूनतम हो जाएगा ए वाले बिंदु का। तो यही इसका राइट आंसर है, ए वाले बिंदु का विद्युत क्षेत्र न्यूनतम होगा, क्योंकि आपको पता है फॉर्मूला क्या है, rho upon three epsilon naught into R. और वैसे भी सतह पर ये जो डी बिंदु है यहाँ पर तो सर्वाधिक विद्युत क्षेत्र होता है, कितना, rho upon three epsilon naught into त्रिज्या, जो कि क्या है, अचालक गोले के लिए अधिकतम विद्युत क्षेत्र है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि अचालक के लिए, अचालक गोला है कोई, तो उसके लिए अधिकतम विद्युत क्षेत्र कितना पॉसिबल है, तो rho upon three epsilon naught into उसकी त्रिज्या। समझ में आ गई बात। और न्यूनतम कितना पॉसिबल है, तो जीरो। समझ में आ गई बात। न्यूनतम पॉसिबल कितना है, जीरो। सेंटर पर चले जाओ, केंद्र पर जीरो विद्युत क्षेत्र होता है। ये चीजें मैं आप लोगों को समझा चुका हूं। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। आप लोगों को अगर इसमें मजा आ रहा है तो प्लीज़ इस टाइप के क्वेश्चंस की और प्रैक्टिस के लिए आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करिए। मैं और भी आप लोगों के लिए इसी टाइप के क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए सेशंस लेकर के आऊँगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने आवेशित वलय की ओर, है ना। गोलों की अपन ने बात कर ली है, अब अपन किसकी बात करेंगे, वलय के लिए बात करेंगे, यानी रिंग के लिए बात करने जा रहे हैं कि रिंग के लिए विद्युत क्षेत्र कैसा होगा और कहाँ तक होगा। ये जो सब आप पढ़ रहे हो ये सभी आपके किसके अनुप्रयोग हैं, तो ये सभी के सभी जो है डेरिवेशन किससे किए जा सकते हैं, आपका जो गॉस नियम है, गाउस का जो नियम है, उस गाउस नियम से आप इन सभी फॉर्मूलों को डेरिवेशन इनका प्राप्त कर सकते हो। लेकिन हमें इनके डेरिवेशंस की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें इनके डेरिवेशन से कोई लेना देना नहीं रखना है, ठीक है। चलिए तो अब अपन बात करने जा रहे हैं समावेशित या सम रूप से आवेशित वलय के कारण विद्युत क्षेत्र कितना होगा, ठीक है। Electric field due to, uh, electric field due to uniformly charged ring, ठीक है। किसकी बात करने जा रहे हैं, यूनिफॉर्मली चार्ज्ड रिंग के कारण विद्युत क्षेत्र कितना होगा। अब मैं आपको बता दूं, ये मान लीजिए अपने पास में एक रिंग है, ठीक है, ये ये वाली, ये एक रिंग है, और रिंग कैसी होती है आपको पता ही होगा, है ना, कड़े टाइप की है, आपके हाथ में कड़े वगैरह पहनते ही हो, वैसी रिंग वगैरह आपने देख ही रखी होगी। चूड़ियाँ जो होती है वो रिंग का ही एक एग्जाम्पल है। तो ये एक रिंग मान लीजिए, और जिसकी त्रिज्या अपन मान लेते हैं स्मॉल ए है इंटरनली, और उससे केंद्र से आर दूरी पर एक बिंदु है ए। कितनी दूरी पर है? स्मॉल are दूरी पर एक बिंदु है कैपिटल ए। वहाँ पर आपका जो है विद्युत क्षेत्र कितना होगा, तो वहाँ या अपन ये मान सकते हैं कि किसी भी रिंग से आर दूरी पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है वो निकालने का फॉर्मूला क्या है, तो ई ए बराबर one upon four pi epsilon naught, ये तो आपको पता ही है के है, ये तो क्या है one upon four pi epsilon naught तो क्या है के है, और इस के का मान कितना होता है नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, ठीक है, इसका गुणा हो जाएगा आर जितनी दूरी पर आपको विद्युत क्षेत्र निकालना है, और कैपिटल क्यू, कैपिटल क्यू है इस पूरी रिंग के ऊपर आवेश कितना है, ठीक है, डिवाइड बाय ए स्क्वायर, उसकी त्रिज्या का स्क्वायर प्लस उससे कितनी दूरी पर अपन निकाल रहे हैं, यानी ये अल्टीमेटली ये वाली दूरी ली जाती है, ठीक है, ये वाली जो दूरी है ये कितनी होगी, तो ये दूरी हो जाएगी under root A square plus R square, और इसका जब स्क्वायर करोगे तो क्या हो जाएगा आर अपो आर क्यू अपॉन में A square plus R square की पावर थ्री बाय टू। तो ए डिस्टेंस पर विद्युत क्षेत्र कितना हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, यानी कि K into small R into capital Q upon में A square plus R square की पावर थ्री बाय टू हो जाएगा। अब आपको बता दूं कि मैक्सिमम विद्युत क्षेत्र कहां पर होगा, है ना भाई, मैक्सिमम इस रिंग के कारण विद्युत क्षेत्र कहां पर उत्पन्न होगा, तो maximum value of electric field होती है one upon four pi epsilon naught into two Q upon में three root three R square. ये इसकी मैक्सिमम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है जो आपको याद रखनी है। कितनी होती है, तो मैक्सिमम विद्युत क्षेत्र कितना होता है one upon four pi epsilon naught, जिसे अपन कहते हैं के। तो आप ये कह सकते हो कि इसका मैक्सिमम वैल्यू होती है न्यू, ऐसे याद रख सकते हो टू के क्यू अपॉन में three root three capital R का स्क्वायर, ठीक है, क्या होती है three root three capital sorry two K Q upon में three root three small capital R का स्क्वायर, ठीक है। कैपिटल आर का मतलब क्या है सर, वही इसकी रेडियस, ठीक है ना, और कोई नहीं है। कैपिटल आर का मतलब ही क्या है, इसकी रेडियस है। तो आपको मैं यहाँ पर एक होमवर्क दे रहा हूँ, और वो होमवर्क ये है कि आपको ये पता लगाना है कि ये मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड जो मिलेगा ये मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड कौन सी दूरी पर मिलेगा, ठीक है। मतलब इस मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड को प्राप्त करने के लिए आपको इस रिंग से कितनी दूरी पर बिंदु को रखना होगा, ठीक है, ये आपको ज्ञात करना है। कैसे करोगे? तो ये जो अपना मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड है इसको इस इलेक्ट्रिक फील्ड के इक्वल रख देना और यहाँ पर ये जो ए है इसकी जगह आप कैपिटल आर रख देना, तो यहाँ से स्मॉल are की वैल्यू आ जाएगी। दोनों को जब आप इक्वेट करोगे तो, ठीक है, और वो वैल्यू क्या आती है वो आपको कमेंट करके मुझे बतानी है। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। तो समान रूप से आवेशित वलय के कारण विद्युत क्षेत्र कितना होता है, तो वन अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन not यानी कि के इंटू आर क्यू अपॉन में A square plus R square की पावर थ्री बाय टू, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपने आ जाता है अब इससे रिलेटेड। अब आप एक क्वेश्चन लिखेंगे, क्वेश्चन करने जरूरी है फिजिक्स के अंदर, और क्वेश्चन लिखेंगे टेन सेंटीमीटर व्यास, दस सेंटीमीटर व्यास के एक गोले के एक समान, एक दस सेंटीमीटर व्यास वाला अपन ने गोला लिया और उस गोले के एक समान रूप से, एक समान रूप से आवेशित किया गया है ताकि इसकी सतह पर विद्युत क्षेत्र, मैं ई लिख रहा हूं, ठीक है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पाँच इंटू दस की घात माइनस पाँच वोल्ट पर मीटर हो जाती है। गोले के केंद्र, गोले के केंद्र से 25 सेंटीमीटर दूरी पर, दूरी पर स्थित दूरी पर स्थित पाँच इंटू दस की घात माइनस दो माइक्रोकुलम आवेश पर बल का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, क्वेश्चन क्या है? 10 सेंटीमीटर व्यास का एक गोला है, समान रूप से आवेशित किया गया ताकि इसकी सतह पर विद्युत क्षेत्र कितना उत्पन्न हो जाए, सतह पर बोला है। ठीक है, तो देखो पहला तो क्या एक समान रूप से है, एक गोला है। तो अब गोले जो है आपको मैंने बता दिए थे कि दो टाइप के होते हैं। ठीक है, अब गोले के लिए उसकी सतह पर विद्युत क्षेत्र कितना हो जाएगा ये भी आपको बता रखा है। और अब गोले के केंद्र से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, ठीक है, उस बिंदु के ऊपर आवेश कितना लग रहा है, पाँच इंटू दस के घात माइनस दो माइक्रोकूलम आवेश पर बल कितना लगेगा। यानी आपको पहले क्या करना पड़ेगा, आपको भी पता है किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर किसी भी आवेश के ऊपर बल कितना लगता है, क्यू ई, है ना। तो क्यू तो है अपने पास में, अपने को निकालना पड़ेगा ई। अब ई निकालने के लिए आपको पता है कि गोला अगर अपने को दे रखा है तो गोले के कारण उसकी सतह पर विद्युत क्षेत्र कितना होता है, वो होता है के क्यू, अगर उसके ऊपर अपन स्मॉल क्यू आवेश माने तो, तो के क्यू अपॉन में उसकी त्रिज्या का स्क्वायर, यही होता है। ठीक है, अब अगर ये तो आ गया उसकी सतह के ऊपर विद्युत क्षेत्र, और अगर उसकी सतह से बाहर होगा बिंदु, ये तो आ गया उसकी सतह पर, अगर उसकी सतह पर बाहर होगा तो फिर क्या हो जाएगा फॉर्मूला, तो तो हो जाएगा के क्यू अपॉन में स्मॉल are का स्क्वायर, यही होगा और तो कुछ होने वाला नहीं है। ठीक है, अब इसने बोला है कि गोले के केंद्र से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर, अब जबकि गोले की त्रिज्या कितनी है 5 सेंटीमीटर, तो गोले से तो बाहर है ये बिंदु, बाहर है यानी कि ये वाला अपने को फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। समझ में आ गई बात, सीधी सी बात है। अब देखिए तो अपने पास में जो इसकी सतह पर विद्युत क्षेत्र है वो दे रखा है, तो मैं यहाँ से क्या करूँगा कि यहाँ से जो Q की वैल्यू आ रही है उसको और इसको दोनों को यूज करना पड़ेगा, है ना। तो मैं ऐसा भी तो कर सकता हूँ कि इनका डिवाइड कर दूँ दोनों का, और इनको जैसे ही डिवाइड करूंगा तो क्या आएगा, ई स्मॉल are बट्टे में अगर ई कैपिटल आर निकालूं तो क्या आ जाएगा अपने पास में, तो वो आ जाएगा अपने पास में, देखो ये डिवाइड हो जाएंगे, ई आर ऊपर रखेंगे और ये ई आर नीचे, तो ये आ जाएगा आर स्क्वायर तो ऊपर और इस वाले का आर नीचे आ जाएगा, ये बन जाएगा भाई बाहर के बिंदु की विद्युत क्षेत्र बटे उसकी सतह पर विद्युत क्षेत्र बराबर क्या हो जाएगा, उसकी त्रिज्या का स्क्वायर बटे उस बिंदु की दूरी का स्क्वायर, यही होगा। यहाँ से अगर बाहर के बिंदु का विद्युत क्षेत्र निकाला जाए तो वो क्या आएगा, देखो त्रिज्या कितनी है पाँच, यानी पाँच का स्क्वायर, बिंदु की दूरी कितनी है पच्चीस, यानी पच्चीस का स्क्वायर गुणा उसकी सतह पर विद्युत क्षेत्र कितना है तो पाँच इंटू दस की घात, दस की घात कितना है माइनस पाँच, यही दे रखा है, तो यही हो जाएगा। अरे यही होगा कि नहीं होगा, बस तो यही हो जाएगा। अब इसको करेंगे अपन सॉल्व। देखो पाँच का स्क्वायर है यानी पच्चीस, तो ये एक पच्चीस कट जाएगा और ये पाँच से कट जाएगा पाँच बार, क्लियर है, ये कट गया। अब ये कितना आ गया, एक बटे पाँच गुणा दस की घात माइनस पाँच। अगर इसको डिवाइड करते हैं तो ये आता है जीरो पॉइंट टू, एक कदम पीछे जाएंगे तो ये बन जाएगा टू इंटू टेन की power minus four volt metre inverse, यही आएगा। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित बिंदु का। तो अपने पास में बल कितना हो जाएगा, तो बल हो जाएगा क्यू एफ बराबर क्यू ई। तो क्यू की वैल्यू कितनी है, तो क्यू की वैल्यू है फाइव इंटू टेन की power minus two into E की वैल्यू कितनी है टू इंटू टेन की पावर माइनस फोर। तो ये कितना आ जाएगा, तो देखो भाई फाइव टू ज़ा टेन, टेन यानी कि ये बन जाएगा टेन की पावर माइनस वन, तो ये अल्टीमेटली लास्ट में आंसर आ जाएगा टेन की पावर माइनस फाइव न्यूटन, और यही राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गई बात, क्लियर है आप सभी लोगों के लिए। क्या करना था, क्या क्वेश्चन था, सुन लो वापस से समझो। देखो एक ही क्वेश्चन को दो तीन बार करोगे तो कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा, और मैं दस बारह क्वेश्चन करवाऊं और एक भी क्वेश्चन समझ में ही नहीं आए, कॉन्सेप्ट ही समझ नहीं आए, तो उसका कोई बेनिफिट नहीं है। सीधी सी बात तो है ये, ठीक है। तो मैं आपको समझा देता हूं, देखिए वापस से सम-, सुन लीजिए। क्वेश्चन है कि दस सेंटीमीटर व्यास वाला एक समान रूप से आवेशित गोला है और उसकी सतह पर जो विद्युत क्षेत्र है वो कितना है, तो सतह पर विद्युत क्षेत्र है पाँच इंटू दस की घात माइनस पाँच वोल्ट मीटर इनवर्स। समझ में आ गई बात? और फिर बोला कि गोले से 25 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित जो आपका आवेश है पाँच इंटू दस की घात माइनस दो माइक्रोकुलम, उस पर आवेश पर बल जो लगेगा वो कितना लगेगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। समझ में आ गई बात? क्लियर है आप सभी लोगों के लिए? तो हमने क्या करा, पहले उसकी सतह पर जो विद्युत क्षेत्र है उसका फॉर्मूला लिखा और उसके बाद में उसके बाहरी बिंदु पर 25 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित बिंदु पर विद्युत क्षेत्र कितना होगा वो लिखा। दोनों का अपन ने रेशियो निकाला, दोनों के रेशियो निकाल करके त्रिज्या और दूरी को पुट करके और अपन ने जो है बाहरी बिंदु का विद्युत क्षेत्र निकाला और उस विद्युत क्षेत्र का गुणा कर दिया उस क्यू आवेश से, तो उसके ऊपर जो बल लग रहा था वो अपन ने निकाल लिया है। समझ में आ गई बात? यहाँ तक की बातें अगर आप लोगों के लिए क्लियर हो चुकी है तो आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अपना ये जो पूरा चैप्टर था, गाउस के नियम, अनुप्रयोग, कूलम नियम, विद्युत क्षेत्र, ये यहाँ पर होता है पूरा। अब आपको और ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है तो प्लीज़ आप जो है कमेंट करिएगा, मैं और भी ज़्यादा नए नए और भी इससे डिफिकल्ट क्वेश्चंस लाने की कोशिश करूंगा। और आप लोगों के लिए जो पीवाईक्यूज आपके आ चुके हैं, जो अभी तक 3-4 अपने पास में पेपर हो चुके हैं, उनमें आए हुए क्वेश्चंस भी आपको इस चैप्टर से करवाऊंगा ताकि आपको ये समझ आए कि हाँ मैंने जो पढ़ाया है वही आपके आया भी है। ठीक है, तो love you all of you, please take care and please share with your friends. जय हिंद, जय भारत।